दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके पास जीएसटी नंबर है और फिर आप यहां पर दूसरे स्टेट में जाकर या फिर कहीं भी जाकर अपने बिजनेस के लिए गुड्स परचेज करते हैं और यहाँ पर जो आप गुड्स परचेज करते हैं उस पर आपको टैक्स देना होता है, आप टैक्स देते हैं, तो फिर यहाँ पर सवाल उठता है कि जो आप टैक्स देते हैं आखिर उस टैक्स का क्या होता है, वह कैसे एडजस्ट होता है, उसका क्या होता है। कई बिजनेसमैन के मन में यह भी सवाल उठता है। तो मैं आज के इस वीडियो में इसी चीज़ को क्लियर करने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आपका बिजनेस है, आपका बिजनेस किसी भी तरह का है, अगर आप यहाँ पर अपने बिजनेस के लिए जाकर बाहर से माल खरीदते हैं, जैसे कि अगर समझ लेते हैं कि अगर आपका कपड़ा का ही बिजनेस है और फिर आप अपने दुकान के लिए बड़े पैमाने पे कपड़ा खरीदते हैं और फिर यहाँ पर आपको टैक्स देना होता है, तो फिर जब टैक्स पे करते हैं उस टैक्स का आखिर क्या होता है। दोस्तों, अगर आपके पास जीएसटी नंबर है और जो माल आप परचेज करते हैं और जो आप टैक्स देते हैं, लेकिन यहाँ पर यह ज़रूरी है कि आपके पास भी जीएसटी नंबर हो और आप जिससे माल परचेज कर रहे हैं उसके पास भी जीएसटी नंबर हो, तभी जाकर आप यहाँ पर इनपुट टैक्स क्रेडिट ले पाएंगे। जी हाँ, अगर आप अनरजिस्टर्ड पर्सन से कोई भी माल परचेज करेंगे, यानी कि उसके पास अगर जीएसटी नंबर नहीं होगा, मेरा अनरजिस्टर्ड बिजनेस कहने का मतलब यह है कि जिसके पास जीएसटी नंबर नहीं है, अगर आप उससे कोई भी माल परचेज करेंगे तो फिर यहाँ पर आप इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं ले पाएंगे। तो यहाँ पर आप उसी से माल परचेज करें, गुड्स परचेज करें जिसके पास जीएसटी नंबर हो। अब यहाँ पर आप गुड्स तो परचेज कर लेते हैं, लेकिन जो आप माल खरीद के लाते हैं फिर आप बेचते हैं और फिर यहाँ पर अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो जो भी आपसे माल परचेज करता है उससे आपको यहाँ पर टैक्स रिकवर करना होता है और उस टैक्स को आपको फिर गवर्नमेंट को दे देना होता है। तो फिर आप यहाँ पर अपने कस्टमर से जो टैक्स रिकवर करते हैं, अगर आपके पास इनपुट ऑलरेडी है, यानी कि आपने परचेज करते समय टैक्स पे कर दिया है, तो यहाँ पर वह टैक्स उसी में एडजस्ट हो जाता है। चलिए मैं एग्जांपल की मदद से क्लियर करता हूँ कि अगर आपने माल खरीदा और आपने माल खरीदते समय बीस रुपये टैक्स पे कर दिया और फिर जब आप माल को बेचते हैं तो फिर आप दस रुपये कस्टमर से टैक्स रिकवर करते हैं, तो यहाँ पर वह दस रुपये आपको गवर्नमेंट को देना होता है। लेकिन आपने तो ऑलरेडी बीस रुपया दे दिया है, तो बीस रुपया यहाँ पर आपके जीएसटी में इनपुट टैक्स क्रेडिट रहेगा और बीस रुपये में से दस रुपया आपका लेस हो जाएगा। जी हाँ, इसीलिए यहाँ पर यह ज़रूरी है कि आप जो भी माल खरीदें आप जीएसटी नंबर पर खरीदें। कई बिजनेसमैन यहाँ पर कच्चा बिल बना कर दे देते हैं और अगर आप इनपुट ले लेते हैं और आपने यहाँ पर अनरजिस्टर्ड पर्सन से माल खरीदा है और यहाँ पर जीएसटी के फॉर्म टू बी में अगर इनपुट रिफ्लेक्ट नहीं होगा तो फिर यहाँ पर आपको जीएसटी डिपार्टमेंट से नोटिस आएगा, फिर यहाँ पर आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा।
तो यहाँ पर आप माल उसी से खरीदें जिसके पास जीएसटी नंबर हो। इसलिए आपको कई बार देखने को मिलता होगा कि अगर आप किसी बड़े कंपनी के साथ या फिर किसी बड़े संस्था के साथ टाई अप करके काम करना चाहते हैं तो फिर यहाँ पर वहाँ आपसे जीएसटी नंबर की मांग करता है। तो दोस्तों, अब तो आपको समझ आ गया होगा कि जब आप माल परचेज करते हैं और जो टैक्स पे करते हैं उस टैक्स का कैसे एडजस्टमेंट होता है। फिर भी अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप बेहिचक नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और आपको यह वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। और फिर आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।